Hello students, welcome to my channel vision study IQ. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Haipou Jadonang जी के बारे में। ठीक है, ये रिलेटेड है हरिका रिलीजियस मूवमेंट से। ठीक है, तो चलो इनके बारे में सीखते हैं। Haipou Jadonang जी ये Manipur के एक रोंग में नागा स्पिरिचुअल लीडर और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे। जैसे कि मैंने कहा कि ये रिलेटेड थे हरिका रिलीजियस मूवमेंट, ये एक रिफॉर्म मूवमेंट था जिसका मेन मकसद था नागा ट्राइबल रिलीजन का रिवाइवल। जैसे कि देखिए, it was a reform movement, ये एक रिफॉर्म मूवमेंट था for the revival of the Naga tribal religion. Haipou Jadonang इस मूवमेंट के जरिए ये बताना चाहते थे उनकी ट्राइबल को कि आप सिर्फ गॉड टिंगवोंग की ही वर्शिप करें, जो भी सेक्रीफाइस करना है उनके लिए करें और जो छोटे मोटे गॉड्स हैं उनकी वर्शिप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ऐसा नहीं था कि हरिका रिलीजियस जो मूवमेंट था ये सिर्फ एक रिलीजियस मूवमेंट नहीं था, इसका एक पॉलिटिकल एम भी था, वो भी हम देखेंगे। एक्चुअली Haipou Jadonang क्या कर रहे थे, Hareka Movement की आड़ में ये उनकी जो ट्राइबल थी उनको ब्रिटिश जो मिशनरी थे और ब्रिटिश जो कॉलोनी थी उनके अगेंस्ट ये एकजुट कर रहे थे। देखिए, under the umbrella of Hareka movement Jadonang was united the people, बिल्कुल वो यूनाइट कर रहे थे सबको against the British colonist and missionaries. और ये कहाँ से ऑपरेट कर रहे थे, तो ये ज़ेलियांग्रोंग टेरिटरी से ये सब कुछ मैनेज या हम कहेंगे कि ऑपरेट कर रहे थे, जो कि आता है आसाम, Manipur और नागालैंड के ट्री जंक्शन में। Haipou Jadonang ने यहाँ के लोगों को एकजुट किया, यूनाइट किया और 500 लोगों की आर्मी खड़ी की, जिसके अंदर मेन और वुमेन दोनों भी थे। और ये जो उन्होंने आर्मी खड़े की थी ये बिल्कुल ट्रेन लोग थे, मिलिट्री टैक्टिक्स के अंदर और जो अलग तरह के तरह तरह के जो वेपन थे उसको हैंडल करने के लिए पूरी तरह से इनकी ये ट्रेन ट्रेन आर्मी हम कह सकते हैं Haipou Jadonang ने जो ये यूनाइट की थी। और ये खुद भी अपने आप को नागास के किंग की तरह प्रेजेंट कर रहे थे, जो कि देखिए ये आप पूरी तरह से ब्रिटिश जो ऑफिसर थे या फिर ब्रिटिश जो पीपल थे उनकी नज़र में अब ये खटकने लगे। ठीक है, क्योंकि इन्होंने खुद की आर्मी भी तैयार की जो कि बहुत ही एक्सपर्ट थे अलग अलग तरह के वेपन हैंडलिंग करने के लिए। तो ब्रिटिश को लग रहा था कि आगे जाके ये कुछ बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद क्या हुआ, थर्टीन जून नाइनटीन थर्टी वन में इन पर तीन मिशनरी की खून का इल्ज़ाम लगाकर इनको फांसी पर चढ़ा दिया ब्रिटिश लोगों ने। ठीक है, हम कहेंगे कि ब्रिटिश के नज़र में उस बहुत खटक रहे थे और काफ़ी उनको लग रहा था कि आगे आके प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, इसलिए उन्होंने इनको एक सही मौका मिलते ही तीन मिशनरी के खून में गिरफ्तार कर दिया और फांसी पर लटका दिया। तो ये थी पूरी इंफॉर्मेशन अबाउट Haipou Jadonang. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you for watching my video.